जहिन स्वागत है आप सभी का हमारे अपने डूप चनल सोल्जा श्रामी त्यारी पो तो साम के साथ बच चुके हैं और आज फिर से जो हम लोग इंडियन आर्मी का बिल्कुल नया औरीजिनल प्रिविएस के पेपर बनाएंगे जो कि आपका देखो सोल्जा जीडी का कोला प जो बेस्ट उपाय है वह यही है कि उस एक्जाम के प्रिविएस के बनाया जाए और वहीं आप सब कर रहे हो मैं रोज साथ बचाब के लिए इंडियन आर्मी का प्रिविएस पेपर लेकर आ रहा हूं जिससे आपको पैटरन समझ में आप इंडियन आर्मी की और आपको उस क्लासेज की जो भी क्लासेज करवाई जाती है तो चली शुरुआत करेंगे आपकी सोल्जा जीडी की पेपर रहेगी आज कोला पूर का ठीग है क्या दिया वह देखो सेक्साने जेनरल नौलेज क्यूशन नमबर वन टू फिप्टीन समाय निग्यान प्रिश्टकरमां की ए होनी चाहिए रूफ अफ दो वल्ड किसको बोलते हैं तो यहां देखो कहा जाता है तिब्बत को क्या हो गया तो ऑप्सन ए चली अगली सवाल पर बढ़ेंगे देखो है वीच आफ दो फॉल्विंग रिवर्स और्गिनेट फ्रॉम अमरकंटक निमलिकित में से कौन सी नद अगले सवाल पर बढ़ेंगे अगला सवाल दिया हुआ है देखो आपका यहां पर यह है कि हुआप पॉइंट्स अटॉर्णी जनरल ऑफ इंडिया भारत के अटॉर्णी जनरल की न्यूकती कौन करता है राज्यपाल या फिर आपका राश्रपती या फिर पर दानमंत्री निमलिकित में से भारत के अटॉर्णी जनरल की न्यूकती किसके द्वारा की जाती है कौन है जो कि भारत के अटॉर्णी जनरल की न्यूकती करते हैं तो भारत के जो अटॉर्णी जनरल है इनके न्यूकती होती है राश्रपती के द्वारा क्या हो गया राइट आंसर तो आ अगला सवाल दिया है आग देखो चार नंबर यहांपर आपका कि फटे पुर्षिक्री वस ब्यूल्ट बाई वी इच रूलर फटे पुर्षिक्री किस सासक दोरा बनवाया गया था बाबर हुमायू अकबर या फिर शा जहाँ निम्लिकित में से जो फटे पुर्षिक्री है इसका नर्मान करवाया है देखो अकबर ने क्या हो गया राइट आंसर तो अप्शन सी अकबर हो गया सभी का चलिए अगले सवाल पर बढ़ेंगे अगला सवाल है आपका यहां पर देखो की on which date international day of non-violence is observed अंतराश्री अहिंसा दिवस किस तारिख को मनाया जाता है दो अक्टूबर, 30 जन्वरी, 23 मार्च, या फिर 10 दिसंबर निमलिकित में से किस दिन जो है अंतराश्री अहिंसा दिवस को मनाते है नन-violence day जो है मनाया जाता है सवाल को करेंगे अगला सवाल है आपका यहां पे देखो यह दिया हुआ है कि इंडियन करिंसी नोट्स आर प्रिंटेड इन विच सिटी भारतिये नकत मुद्रा के नोट किस सहर में छपते हैं मुंबाई नाकपूर नई दिल्ली या फिर नासिक निमलिकित में से जो भारतिय मुद्रा भारतिये नकत मुद्रा के नोट है वह किस सहर में छापे जाते हैं क्या वगर आई डांसर सभी को बताना और बिल्कुल सही करना है दिया हुए कि भारतिये नकत मुद्रा के नोट जो है वह किस सहर में छापे जाते हैं तो यह जो नोट है यह देखो छपते हैं न 2087 या फे 1661 निम्लिकित में से किस वर्स में जो है पानि पत का तिसरा युद्ध लढ़ा घया पानिम्लिकीत का फश्ठ बivas Crazy यह दूनों , बहूत इंपोर्टेंट है पानिम्त का युद्ध यह वे लेढ़ा था 1761 में, किसके किसके बीच हुआ था तो सब कोई नोट कर लेंगे जिनको पता नहीं है किसके किसके बिच हुआ तो वह हुआ है देखो एहमत साह अबदाली के बीच में and आपका हुआ है मराठाओं के बीच में ठीक है एहमत साह अबदाली और मराठा जिसे विजय एहमत साह अबदाली हो गया था ठीक है बहुत बार आते हैं पानीपत का first battle and पानीपत का third battle सब को जरूर से जरूर पढ़कर ही जाना ठीक है चलिए निक्सक्रीशन देखेंगे आठ नंबर सवाले देखो आपका यहाँ पे कि where is the headquarter of UNO located सविक्तराश्च्र संग का मुख्याले कहां इस्तीत है निक्सक्रीशन देखो जरूर पेरिस, स्विट्जियर लेंड या पिर जिनेवा निमलिकित में से जो सविक्तराश्च्र संग का मुख्याले है यहां कहां पे इस्तीत है क्या उगर I'd answer सभी को करना और बिल्कुल सही बताना है तो जो समय तराश्रश्रंग का मुख्याले है यहां देखो इस तीत है New York में क्या हो गया तो option A New York पूछा जाता है कि जो समय तराश्रंग है उसकी अस्थापना कब की गई थी तो जो समय तराश्रंग है इसकी अस्थापना होई है देखो 24 October 1945 में क्या हो जाएगा तो 24 October 1945 सबको जुरूर ध्यान में रखेंगे और New York में जो इसका मुख्याले है चलिए अगले सवाल पर बढ़ेंगे नौ नंबर सवाल है देखो आपका यहां पर कि Who among the following was known as Lady with the lamp निमलिकित में से किसे Lady with the lamp के नाम से जाना जाता है एनी बेसेंट, सरोजनी नाइडू, इंदिरा गांधी या फिर फ्लोरेंस नाइट एंगल निमलिकित में से किसे जो है Lady with the lamp बोलते हैं क्या होगा राइट आंसर सभी लोग करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे गलती कोई भी मत करिएगा निमलिकित में से किसे जो है Lady with the lamp बोलते हैं तो Lady with the lamp जो है यह देखो बोलायाता है फ्लोरेंस नाइट एंगल को क्या होगा राइट आंसर तो आप संडी हो गया सभी का चलिए अगले सवाल पर बढ़ेंगे 10 नमबर सवाल है आपका देखो who was the author of the book My Experiment with Truth My Experiment with Truth पुष्टक के लेखा कौन थे महात्मा गांदी, तारा आली बेग मौलाना अबुल कलाम आजाद या फिर गोविद वल्लोपन निमलिकित में से जो My Experiment with Truth नामक पुष्टक है यह किसके द्वारा लिखी गई है क्या होगा answer सभी को करना और बिल्कुल सही बताना है तो जो My Experiment with Truth है यह देखो लिखा गया है महात्मा गांदी जी के द्वारा क्या हो गया तो option A चलिए अगले सवाल को करेंगे अगला सवाल जो है यह देखो यहाँ पे आपका दिया हुआ है नेक्स कीवचन है आपका यहाँ पे यहाँ आपको मिला हुआ है कि Who was the founder of Brahma समाज Brahma समाज की अस्था अपना किस के द्वारा की गई थी स्वामी वेकानन्द, दयानन्द, सर्श्वती, राजा, राम, मोहन, रोय यह फिर जोती, बाप, फुले मैंने हमेशा का है यह topicस हमेशा क्युचन आता है प्रमुक्त संस्था आपक आज ही एक बज़े यह वाला class करवाया था मैंने और यह क्युचन मैंने आज की एक बज़े वाले class में ही करवाया है तो जिनों ने अभी तक आज क्या राम मुहन रोई जी के द्वारा क्या होगे राइट आंसर तो आप संसी चलिए अगले सवाल को करेंगे अगला सवाल है आपका यहां पे देखो यह दिया हुआ है कि इन इंडिया इलेक्षन ओफ लोकसभा हेल्ड आप्टर एवरी यर भारत में लोकसभा के चुनाव कितने व आइकन को आल पे जरूर सेट कर दीजिएगा तो भारत में जो लोकसभा के चुनाव है यहां देखो होते हैं पाच वर्सों के बाद क्या होगे राइट आंसर तो आप्शन ए चलिए निश्क्रिशन देखेंगे अगला सवाल दिया हुआ है देखो आपका कि वेर इज गेट को इस्तित है मुंबई में क्या होगे अगर आइट आंसर तो आप्शन दी चलिए निश्क्रिशन करेंगे चौदर नमबर सवाल है आपका देखो यहां पे कि अपर हाउस ऑफ दे इंडियन पार्लियामेंट इस नो नैजदा भारतिये संसद के उपरी सदन को क्या कहा जाता है लोक सभा समीद या फिर दियावे विधान परिस्द या फिर राज सभा या फिर विधान सभा भारतिये संसद के उपरी सदन को क्या बोलते हैं क्या अगर आइट आंसर सभी लोग करेंगे और बिल्कुल सभी बताएंगे गलती है किसी से भी नहीं होनी चाहिए तो देख विधान फॉलिविंग इज ओफ टेन रिफर्ड एज ब्लैक पर्ल निमलिकित में से किसे अक्सर ब्लैक पर्ल कहकर संबोधित किया जाता है विलियम जोन्स विनस विलियम्स है या फिर निश्में पेले या फिर मैरा होना या फिर सेरेना विलियम्स निमलिकित में से किसे ज पेले ठीक है जिक्के के जो है 15 किविशन्स आपके हो चुके हैं अब आगे बढ़ेंगे हम लोग जीएस के किविशन्स की हो ठीक है तो चलिए जीएस का किविशन नंबर वन जो है यह है देखो आपका यहाँ पे सेक्षन भी जेनरल साइंस किविशन नंबर 16 to 30 समानी विज् 1HP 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 equal to कितना होता है क्या होता है वैल्यू यह जो है आपसे यहाँ पे पूछा गया है चलिए सभी लोग करेंगे और बिल्कुल जल्दी से बताएंगे तो 1HP 1HP equal to जो है देखो आपका होता है 746 Watt क्या हो गया राइट आंसर तो option D 746 Watt ठीक है चलिए next question करेंगे अ प्रोपेन और ब्यूटेन इथेन और प्रोपेन या फिर मिथेन और ब्यूटेन जो LPG सिलेंडर है उसमें निमलिखित में से किन गैसों का मिसरंद पाया जाता है क्या होगा right answer सभी लोग करेंगे और बिल्कुल जल्दी बिल्कुल सही बताएंगे गल्ते किसी से भी नहीं ह इज मनुस्य के सरीर में रक्त की मात्रा होती है 90 डिगरी 7 डिगरी 14 डिगरी या फिर 1 डिगरी निमलिकित में से मनुस्य का जो सरीर है इसमें रक्त का कुल कितना मात्रा पाया जाता है क्या होगा राइट आंसर सभी लोग को बताना है और बिल्कुल सही बताना है गलती कोई भी नहीं करेंगे तो मंदर से का जो शरीर है उसमें जो रक्त है यह देखो 7% 7% पाया जाता है क्या होगे राइट आंसर तो उप्सन भी चलिए अगरे सवाल के और बढ़ेंगे 19 नंबर सवाल दिया हुआ है देखो कि आप्टर डाइजेस्टन प्रोटीन इस कनवर्टेड इंटू पाचन के पस्चात प्रोटीन किसमें परिवर्तित होता है वसा में सुक्रोज में ग्लुकोज में या फिर एमिनो एसिड में पाचन के पस्चात जो प्रोटीन है वहां निमलिकित में से किसमें परिवर्तित हो ज साथ वे जो है आपका इंडियन आर्मी का ओरीजिनल पेपर आपसा को बनवाया जाता है तो हमारी इन दोनों क्लासे में आपसा भी जरूर जुड़े पाचन के पस्चाथ जो प्रोटीन है यहाँ देखो एमीनो एसीड में परिवर्तित हो जाता है क्या होगे राइट आंसर त निम्लिकित मेंसे जो पागल कुत्ते के काटने पर कौन सी विमारी होती है तो जो पागल कुत्ता है इसके काटने पर देखो रेबीज नामक रोग होता है क्या होगे राइट आंसर तो अपसंज सी हो गया सभी का चली अगले सवाल क्यों बढ़ेंगे 21 नमबर सवाल है अभी को करना और बिल्कुल सही बताना है सब कोई करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे कि मनुस्य के सरीर का जो प्रमुक स्वसनंग है वह कौन सा है तो वह होता है देखो आपका फेफड़ा लंग्स क्या हो गया तो राइट आंसर है और सेंडी चलिए अगले सवाल क्यों बढ़ेंगे 22 नमबर सवाल जो है 22 नमबर सवाल यहाँ पे आपको देखो दिया गया है क्या होगा answer सभी को करना और बिल्कुल सही बताना है गलती कोई भी नहीं करिएगा तो जो प्रकास लिसन है यहाँ देखो होता है नीले प्रकास में ब्लू लाइट में अधिकतम होता है ठीक है क्या होगा right answer तो option B चलिए अगला सवाल जो की है आपका यहाँ पे देखो क्या होती है क्या होगा right answer सभी लोग करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे तो जीवन की मूल भूतिकाई है यहाँ देखो कोसिका होती है क्या right answer तो option C चलिए अगले सवाल को करेंगे 24 नम्मर सवाल है देखो आपका यहाँ पे कि टाइफाइड is caused by टाइफाइड किसके का होती है क्या होगा answer सभी लोग को करना और बिल्कुल सही बताना है तो बताइए क्या होगा टाइफाइड जो किसके कारण होता है तो जो टाइफाइड है यहाँ देखो होता है आपका बैक्टेरिया की वजह से क्या होगा right answer तो option B बैक्टेरिया चलिए next question करेंगे 25 नम्मर स होता है बादल जो है वातावरन में किस कारण से तैरते हैं क्या होगा right answer सभी लोग करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे तो जो बादल है देखो वातावरन में तैरते हैं कम घनत्व की वजह से low density की वजह से क्या हो गया तो option C चलिए अगले सवाल के उपड़ी क्यों गलती किसे वह नहीं होने चाहिए चलि बताएंगे क्या होगा आवरिती का मात रख क्या है तो आवरिती का मात रख है यह देखो हर्ट होता है फ्रिक्वेंसी का यूनिट क्या है तो वह डी हर्ट होता है ठीक है चलि अगले सवाल को करेंगे 27 सवाल है देखो the red color of human blood is due to प्रायो गलोबीन, immunoglobin, hemoglobin, hemoglobin या फिर heptoglobin मनुस्य के रख्त का जो रंग लाल है वह किसके वज़़ा से होता है क्या होगा answer सभी लोग बताईएगा और बिल्कुल सही बताईएगा मनुस्य के रख्त का जो लाल रंग है यह देखो होता है किसके वज़ा से तो यह होता ह हीमो ग्लोबिन की वज़ा से क्या हो गया तो option C हो गया सभी का चलिए अब जो बढ़ेंगे 28 नंबर सवाल पर 28 नंबर सवाल है देको कि which of the following is a non-magnetic material निमलिकित में से एक और चुम्बकिये धातु है निकेल, टीन, लोहा या फिर कोबाल्ट निमलिकित में से कौन सा ऐसा धातु है जो की एक और चुम्बकिये धातु है क्या होगा right answer सभी लोग को करना और बिल्कुल सही बताना है गलती मत करिएगा बताई यहाँ पर क्या होगा निमलिकित में से कौन सा जो है एक और चुम्बकिये धातु है तो निमलिकित में से जो और चुम्बकिये धातु है वो है देखो आपका टीन क्या होगा right answer तो option B चलिए अगले सवाल को करेंगे 29 नमबर सवाल है देखो आपका यहाँ पे कि the process of rusting of iron is called लोहे को जंग लगने की प्रक्रिया कहलाती है अउकरण धर्ब्यमान औसोसन या फिर आकसी करण निमलिकित में से लोहे को जंग लगने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है तो लोहे पर जंग लगने की जो प्रक्रिया है इसको देखो ऑक्सी डेशन ऑक्सी करन कहते हैं हो गया सभी का चलिए अब जो है रहेगा आज का लास्ट क्यूशन थर्टी नंबर क्यूशन है यहाँ पर देखो आपका कि फिस ब्रेस्थ्रू मचली के द्वारा सास लेती है आ आपके आज कि क्लास के बढ़े इसको जरुशन को सही किया आज आपका हम नहीं दे रहा हूं मैं आज आपका हुमर्क नहीं है सभी आपना इसको जरूशन करना है और सभी क्लास की रूटीन जरूर रहा रहे है जो कि टॉपिक वाइच चल रहा है बहुत इंपॉर्टन टॉपिक आपके क्लियर करवाय जा रहे हैं आज भी आपका टॉपिक हुआ है प्रमुख संस्ता एवं उनके संस्तापक उसमें बहुत सारे क्यूचन्स आपके बनते हैं तो जो नभी तक उस टॉपिक को नहीं अटेंड के आज की एक बजे क्लास को लिंक यहां पर दिख जाएगा वो लोग जाके अटेंड कर सकते हैं ठीक है और आप सबसे मुलाकात हों कि सीधे कल दो पर एक बजे जबाएगे हमार इंडियन आर्मी की जिक के जीएस के क्लास और कल जो है हम लोग एक बजे क्लास करेंगे लिंक पर से जरूर देख लेना all of you by मिलते हैं आप से सिधा कल दो पर एक बजे तब तक के लिए जय हिंद जय भारत have a good night sweet dreams मुलूंग आप से सिधा कल दो पर एक बजे जय हिंद जय भारत